हेलो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट शुभेंद्र सिंह चौहान। आप लोगों का स्वागत करता हूं सेशन के अंदर। दोस्तों हाल ही में आप देखोगे तो हिमाचल प्रदेश और हरियाणा सरकार के बीच में एक MoU साइन हुआ है, जिसके तहत वो ऐतिहासिक Saraswati नदी जिसका वर्णन वेदों के अंदर प्राप्त होता है उसको रिवाइव करने की कोशिश इन दोनों राज्यों द्वारा की जाएगी। इस MoU के अंदर यह कहा गया है कि adi-badri के ऊपर एक डैम बनाया जाएगा यमुना नगर डिस्ट्रिक्ट में, जिसके बाद कुछ इस तरीके से यह प्रोजेक्ट चलेगा कि Saraswati नदी का जो चैनल है उसके अंदर वापस से पानी भराएगा और Saraswati नदी वापस से भारत के मैप पे दिखने लगेगी। तो दोस्तों हम लोग इस प्रोजेक्ट के ऊपर चर्चा करेंगे कि किस तरीके से यह प्रोजेक्ट Saraswati नदी के ऊपर काम कर रहा है। साथ में हम लोग बात करेंगे कि Saraswati नदी है क्या और इसके क्या-क्या प्रूफ है कि ये इतिहास के अंदर पाई जाती थी। तो चलिए दोस्तों, ये सेशन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग आप लोगों के लिए होने वाला है। पर उसके पहले आप लोग S R C ten Telegram group और Pathfinder टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर मेरे साथ में जुड़ सकते हो। क्लास की सारी अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ आपको यहाँ पर मिल जाती है। इतना ही नहीं दोस्तों, रोज सुबह आठ बजे द हिंदू एनालिसिस की क्लास मेरे द्वारा ली जाती है, आप वहां पर भी मेरे साथ में लाइव जुड़ सकते हो। और हाँ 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 अगर आपको Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना है तो this is a high time, क्योंकि अभी 18 महीने का सब्सक्रिप्शन आप लोगों को केवल 64,000 के अंदर पड़ रहा है, जिसके अंदर आप कोड यूज करोगे एस आर सी टेन तो 20% तक का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। जिसके बाद 64,000 में आप जीएस, ऑप्शनल, किताबें, टेस्ट सीरीज यानी कि कंप्लीट प्रिपरेशन का मटेरियल प्राप्त कर सकते हो Unacademy से। तो दोस्तों जल्दी से जाओ सब्सक्राइब करो और कोड क्या यूज करना है एस आर सी टेन। चलिए समझने की कोशिश करते हैं हुआ क्या है। देखो बात क्या है कि एक इतिहास के अंदर एक नदी भारत के अंदर पाई जाती थी, Saraswati नदी, जिसका कुछ कोर्स इस तरीके का हुआ करता था, इस तरीके का चैनल जो है वो Saraswati नदी का था। 1930 के अंदर जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के दो साइंटिस्ट ने यहां पर एक चैनल प्राप्त किया और पाया कि यहां पर शायद कोई नदी हुआ करती होगी। उसको जब भारत के हिस्टोरिकल टेक्स्ट यानी कि वेदों से मिलाया तो पाया कि यह नदी और कोई नहीं हो सकता है Saraswati नदी हो, क्योंकि अगर भारत के वेदों की बात करें तो भारत के ऋग्वेद के अंदर Saraswati नदी का वर्णन है, जहां पर यह कहा गया है कि भारत के अंदर नॉर्थ वेस्ट रीजन में एक ऐसी नदी बहा करती थी जो Yamuna और सतलज के बीच में थी। आज Yamuna और सतलज के बीच में घग्गर नदी प्राप्त होती है, तो ऐसा माना जाता है कि घग्गर नदी ही वो सतलज नदी हुआ करती होगी जो आज सूखती चली जा रही है, जो आज कम होती चली जा रही है। अब ये जो Saraswati नदी है इसका वर्णन जब हुआ तो उसी वर्णन में लिखा हुआ है कि ये Saraswati नदी समुद्र में जाके मिलती थी। आज सतलज है इंडस में मिलती है, आज Yamuna है गंगा में मिलती है, क्योंकि ये उनकी tributary है। पर Saraswati नदी के वर्णन के अंदर कहा गया है कि समुद्र में मिलती थी, मतलब Saraswati नदी ना तो सिंधु की tributary थी ना गंगा की tributary थी, ये एक अलग से नदी हुआ करती थी।
अब जब Saraswati नदी एक अलग से नदी हुआ करती थी और इसका चैनल भी कई सारे स्रोतों से और अलग-अलग तरीकों से प्राप्त हुआ, हम लोग उसके ऊपर भी समझने की कोशिश करेंगे कि हमको पता कैसे चला कि यहाँ पर Saraswati नदी थी। बट महाभारत के अंदर जब हम लोग बात करें और लेटर वैदिक टेक्स्ट के अंदर बात करें, क्योंकि ऋग्वेद अर्ली वैदिक है, सबसे पहला वेद है, पर उसके बाद जब बाकी वेद लिखे गए, साम वेद वगैरह लिखे गए, अथर्ववेद लिखे गए, तो उस दौरान में हमको पता चला कि यह Saraswati नदी सूख रही थी। मतलब कि पहले ये नदी थी और फिर धीरे धीरे करके ये सूख रही थी, ऐसा वेदों के अंदर वर्णन है। और अभी ये नदी जो है वो कहीं ना कहीं गायब हो गई है। क्योंकि इस नदी का वर्णन वेदों के अंदर है, इस कारण से लोगों की आस्था का विषय भी हो जाता है। अब अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो हमारे वेदों के अंदर एक और प्रूफ है कि Saraswati नदी हुआ करती थी, जहां पर आप देखोगे तो हमारे वेदों के अंदर सप्त सिंधु शब्द का वर्णन है। जहां पर कहा गया है सप्त सिंधु, वहां पर कहा गया है कि एक नदी है सिंधु इंडस। सप्त सिंधु सात सिंधु नदियां हैं, जिसके अंदर एक तो खुद सिंधु है, दूसरी है सतलज जिसे सुतुद्री कहा गया है, तीसरी है झेलम जिसे वितस्ता कहा गया है, बियास विपाशा कहा गया है, चेनाब को अस्किनी कहा गया है और रावी को पुरुषिनी कहा गया है। जो बताता है कि ये टोटल छह नदियां हैं। सातवीं नदी कौन सी? Saraswati. टोटल मिला के सप्त सिंधु यहां पर बहा करती थी। और आप देखोगे तो इन्हीं सप्त सिंधु का वर्णन महाभारत के अंदर देखने को मिलता है, जहां पर आपको कुरु वंश देखने को मिलता है। तो कुरु वंश जो था वो सप्त सिंधु के पास में था, तो वहां पर आपको इस चीज का वर्णन देखने को मिलता है। आप और भी शब्द सुनोगे, अगर आपने महाभारत दूरदर्शन पर भी देख रहे होगे तो आप पाओगे कि पांचाल, कोसाल, इन सारी चीजों का वर्णन भी आपको महाभारत में देखने को मिलता है। तो कहीं ना कहीं हम लोग कह सकते हैं कि यहां पर सप्त सिंधु बहा करती थी, इसका मतलब Saraswati नदी हुआ करती थी। जब इसके ऊपर चेक किया गया, चैनल को समझा गया, तो उसके बाद साइंटिस्ट का मानना है कि सच में Saraswati नदी हुआ करती थी। और ये Saraswati नदी लगभग 1500 किलोमीटर लंबी थी, 5 मीटर गहरी थी और 3 से 15 किलोमीटर तक चौड़ी थी। इसका जो उद्गम स्थल था वो हरकीदुन ग्लेशियर गढ़वाल रीजन में उत्तराखंड में था। इस ग्लेशियर से ये नदी जो है वो ओरिजिनेट होती थी और बाद में इसका एक और जगह पर ओरिजिन माना जाता है जो कि है adi-Badri. adi-Badri वहां पर आपको नदी देखने को मिलेगी जिसे जहां पर इसका ओरिजिन जो है वो माना जाता है। वहीं अगर हम लोग समझें तो 6000 से 4000 बीसी के बीच में माना जाता है कि Saraswati नदी जो है वो बहा करती थी। धीरे धीरे करके टेक्टोनिक प्लेट के अंदर शिफ्ट होने के कारण यह पाया गया कि यहां पर क्या हुआ, डेजर्टिफिकेशन होना शुरू हुआ। जब डेजर्टिफिकेशन होना शुरू हुआ तो Saraswati नदी कहीं ना कहीं लुप्त हो गई।
Saraswati नदी के दो अलग अलग चैनल हैं, जिसके अंदर एक पीलियो चैनल माना जाता है यमुना नगर, अंबाला, कुरुक्षेत्र, पेहोवा, कैथल, जिंद, फतेहाबाद, सिरसा से होते हुए हनुमानगढ़ राजस्थान में निकल जाती है। यहां पर ये जो रीजन है ये हरियाणा से फिर राजस्थान के अंदर निकल रही है। अब आप अगर घग्गर नदी को देखोगे तो घग्गर नदी आपको सिरसा, हनुमानगढ़, अनूपगढ़ से होते हुए फोर्ट अब्बास की तरफ जाते हुए दिखती है। सेम जो चैनल है वो कहीं ना कहीं आप प्राप्त करते हो। अरे इतना ही नहीं, ये तो मेन चैनल है, पर जैसे आप देखते हो सिंधु नदी, तो सिंधु नदी एक बड़ी नदी है जिसकी आपको मतलब इंडस नदी, उसकी आपको पांच अलग अलग ट्रिब्यूटरीज भी देखने को मिलती है। वैसे ही एक और बड़ा सा चैनल हमको मिला है जो चलता है यमुना नगर से करनाल होते हुए पानीपत से सोनेपत से जिंद से लेके हिंसर तक, यानी कि ये वाला चैनल। तो ऐसा माना जाता है कि ये शायद Saraswati नदी की ट्रिब्यूटरी रही होगी जिसे दृषादवती नाम जो है वो दिया गया है। ये तो Saraswati नदी के बारे में वर्णन है। वहीं अगर हम लोग बात करें तो क्या माना जाता है कि Saraswati नदी और कुछ नहीं, आज जो घग्गर नदी है शायद वही है। अब जब घग्गर नदी है वही है, क्योंकि मैं शायद क्यों कह रहा हूं, क्योंकि किसी भी चीज में फिक्स नहीं है, ये इतिहास है, उस समय पे कोई नहीं था। ऐसी कंडीशन में आपको अलग-अलग विचारधाराएं दिखेंगी। कुछ टीचर बिल्कुल से ये बताएंगे कि घग्गर नदी जो है वो Saraswati नदी नहीं है, कुछ टीचर बिल्कुल से ये बताएंगे कि घग्गर नदी जो है वो Saraswati नदी है। दोनों ही आइडियोलॉजी सही है, क्योंकि इतिहास जो है वो फिक्स नहीं है, हम लोग केवल अंदाजा लगा रहे हैं। तो कुछ रिसर्च बताती है कि घग्गर नदी ही Saraswati नदी है, तो कुछ रिसेंट स्टडी ये भी बताती है कि घग्गर नदी Saraswati नदी नहीं है। अब अगर हम लोग बात करें कि घग्गर हकरा नदी के बारे में, क्योंकि अगर हम लोग मान के चले कि घग्गर हकरा ही Saraswati है, क्योंकि इस प्रोजेक्ट के अंदर घग्गर हकरा को ही वापस से रिवाइव किया जा रहा है और उसी को पेरेनियल किया जा रहा। तो घग्गर हकरा नदी क्या है? तो घग्गर हकरा नदी की अगर मैं बात करूं तो ये एक ऐसी नदी है जो पेरेनियल नहीं है, ये केवल मानसून के समय पे रहती है, जब बारिश आती है उसी समय पे इसमें पानी रहता है, बाकी समय पे सूखी रहती है। मतलब ये एक रेनफेड river है जो कि आपको Shivalik के अंदर से शुरू होती हुई दिखेगी, लोवेस्ट हिमालय के अंदर से शुरू होती हुई दिखेगी हिमाचल प्रदेश में, पंजाब हरियाणा तरफ जाती है और फिर राजस्थान के अंदर से बाहर निकलती है। यही घग्गर नदी के ऊपर एक बराज बनाया गया है, ओटू बराज। ओटू बराज के ऊपर ऊपर ये घग्गर कहलाती है और ओटू के नीचे आ जाते हो तो इसे हाकरा कहा जाता है। अब एक बात समझ में आई कि घग्गर और हकरा नदी आपको कहीं यहां देखने को मिलेगी और ये पेरेनियल नहीं है, जबकि Saraswati नदी पेरेनियल थी। ये जो है ये रेनफेड है, केवल मानसून होगा तभी ये पानी यहां पर रहेगा।
अब अगर आप समझो तो हाल ही में क्या हुआ कि इसरो और ओएनजीसी द्वारा सैटेलाइट के कुछ इमेज निकाली गई, जिसके बाद सैटेलाइट इमेज से यहां पर एक चैनल बन रहा था और उससे समझ में आता है कि घग्गर नदी के आगे ही एक चैनल बन रहा है जो दिखाता है कि शायद ये Saraswati नदी है और घग्गर नदी का ही एक बड़ा रूप शायद उस समय पे Saraswati नदी रहा होगा। और अगर हम लोग समझने की कोशिश करें कि Saraswati नदी थी, इसके और क्या प्रूफ है, तो एक प्रूफ तो यह है कि जब हम लोग पीलियो चैनल पे चलते हैं, Saraswati नदी का जो चैनल हम लोगों ने प्राप्त किए खुदाई वगैरह करने के बाद में, तो हम लोग उन पीलियो चैनल पे जिनके मैंने अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट भी आपको बताया, तो इन डिस्ट्रिक्ट के ऊपर आपको हरियाणा के अंदर एक जगह देखने को मिलेगी, ऊंचा चंदना। ऊंचा चंदना करके एक जगह है जहां पर पानी निकाला गया, जहां पर एक कुआं खोदा गया और थोड़ी अंदर जाके पानी निकला। पानी की उम्र लगभग दस हजार साल पुरानी निकली है। ये O2 के आइसोटोप का रेशियो निकाल कर हम लोगों को प्राप्त हुआ कि दस हजार साल पुराना पानी जो है वो वहां पर अंडरग्राउंड में है, जो माना जाता है कि शायद यही Saraswati नदी का चैनल है। नॉट जस्ट दिस, एक और प्रूफ बताता हूं। देखो, अगर आप घग्गर नदी के आसपास चलोगे तो घग्गर नदी के आसपास अगर आप दस से तीन से दस मीटर तक अंदर खुदाई करोगे तो वहां की पर मिक्का की लंबी लंबी शीटें निकलती हैं, बहुत बड़ी बड़ी शीटें हैं और जो कि लगभग पाकिस्तान की बॉर्डर तक चल जाती है। तीन सौ किलोमीटर दूर तक जो है वो आपको देखने को मिलेगी। ये मिक्का की शीट जो है वो प्राप्त होती है। ये मिक्का की शीट जो है ये ऐसी नदियों में मिलती है, ऐसी नदियों के फ्लड प्लेन पे मिलती है जो हिमालय से निकलती है। हिमालय से निकलने वाली पेरेनियल नदी जैसे गंगा, Yamuna, इनके अंदर आपको इस तरीके की मिक्का की शीट दिखेगी। पर घग्गर नदी भी तो हिमालय से निकलती हो सकता है उसकी हो, पर इतनी ज्यादा मात्रा में। और तो और घग्गर नदी के आसपास जो मिट्टी प्राप्त होती है उस मिट्टी को जब उठाया गया और उसके ऊपर आर्गन आर्गन की डेटिंग की गई तो पता चला कि वो जो रेत है, वो जो आसपास की मिट्टी है जो घग्गर नदी के पास में है, वो शिवालिक की मिट्टी नहीं है, वो अपर हिमालय की है, हायर हिमालय की है। तो फिर सवाल उठता है कि हायर हिमालय की मिट्टी वहां से कैसे आई जब शिवालिक के अंदर से घग्गर नदी निकलती है? तो हो ना हो कि यहां पर Saraswati नदी थी। इतना ही नहीं, कई सारे रिसर्चर्स ने यह माना है कि घग्गर नदी इतिहास के अंदर दो समय तक पेरेनियल रिवर थी। एक समय हुआ करता था 78,000 बीसी से 18,000 बीसी के बीच में, और दूसरा समय जो पेरेनियल होने का पता लगा क्योंकि उसके जो कोर्स है उसके अंदर वाटर को जब चेक किया गया कब सूखी होगी, तो दूसरा पेरेनियल समय जब पता लगा तो सात हजार से ढाई हजार बीसी के बीच में।
ढाई हजार के बाद ये सूखने लगी। अब अगर आप समझोगे तो हड़प्पन सिविलाइजेशन, हड़प्पन सिविलाइजेशन के अंदर आपको देखने को मिलेगा कि ये पूरा हड़प्पन सिविलाइजेशन इस नॉर्थ वेस्ट वाले इलाके में रहा, जहां पर आप प्राप्त करोगे कि आज के समय पे रेगिस्तान है, ऐसे रेगिस्तानी इलाकों में कोई सिविलाइजेशन कैसे पनप सकती थी। सिविलाइजेशन तभी पनप सकती थी जब वाटर का बेटर मैनेजमेंट हो। और वाटर का मैनेजमेंट कैसे था? इंडस नदी, सिंधु नदी और उसकी ट्रिब्यूटरी के आसपास इन्होंने शहर बनाए थे ताकि वहां का पानी ये लोग प्रयोग कर सके। वहीं अगर हम लोग बात करें तो कई सारे ऐसे हैं, कई सारी साइट्स ऐसी मिलती है जो कि आपको Saraswati नदी के चैनल के 500 मीटर के अंदर है। घग्गर नदी के किनारे हरियाणा के अंदर आप हड़प्पा पाओगे, आप इसी के किनारे पर आ, कालीबंगन पाओगे। ये जो है वो साइट है हड़प्पा सिविलाइजेशन की। तो ये बताता है कि हड़प्पा सिविलाइजेशन सिंधु घाटी के अलावा यहां पर भी स्थित था। सिंधु घाटी के अलावा ये Saraswati नदी के आसपास भी कई सारी सिविलाइजेशन, कई सारे शहर जो है वो बन रहे थे। और अगर हम लोग रिसर्चर की माने तो रिसर्चर का कहना तो यह है कि 2000 से 2600 अलग-अलग साइट जो हैं वो Saraswati नदी के चैनल के आसपास मिली है। ऐसी साइट है जो Saraswati चैनल नदी का आज हम लोगों ने चैनल माना है उसके 500 मीटर के अंदर अंदर है, जो दिखाता है कि हो ना हो यहां पर एक नदी रहा करती होगी, तभी वो शहर यहां पर बन रहे थे। उन्नीस सौ अस्सी, 1980 के अंदर आरजीडब्ल्यूडी के साइंटिस्ट एकदम चौंक गए। चौंक इसलिए गए क्योंकि जब वो लोग जैसलमेर के अंदर गए और जैसलमेर के अंदर कुआं खोदा तो जैसलमेर में जनरली कुओं के अंदर पानी खारा निकलता है, पर जो जैसलमेर का वो इलाका है जो Saraswati नदी के कोर्स में आता है वहां पर पानी मीठा है। और इतना ही नहीं, जैसलमेर आपको रेगिस्तानी इलाकों के अंदर देखने को मिलेगा, वहां पर ऐसे कुएं हैं जो साल भर तक भरे रहते हैं, सूखते ही नहीं है। रेगिस्तानी इलाकों में ये कैसे हो रहा है? क्योंकि वहां पर अंडरग्राउंड कभी Saraswati नदी रही होगी। इवन कई सारे सैटेलाइट हम लोग भेजते हैं, सैटेलाइट जो है वो कई सारे कर्व्स वगैरह ये सब बताती है, कई सारे चैनल्स बताती है, कई सारी जगहों पर बताती है कि कहां पर अंडरग्राउंड वाटर प्रेजेंट है। अमेरिका ने एक सैटेलाइट भेजी थी लैंडसेट। लैंडसेट ने अंडरग्राउंड वाटर के ऊपर नजर रखी। जब अंडरग्राउंड वाटर के ऊपर नजर रखी तो लैंडसेट की कुछ पिक्चर्स हैं जो दर्शाती हैं कि यहां पर जैसलमेर के आसपास पानी का एक फिक्स चैनल है, अंडरग्राउंड वाटर का एक फिक्स चैनल है, जो बताता है कि अंदर की साइड में Saraswati नदी जो है वो कहीं ना कहीं उसका पानी जो है वो अभी भी प्रेजेंट है।
इतना ही नहीं, इसरो और जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा सात से आठ ऐसी अलग-अलग जगह जो है वो निकाली है जो पीलियो चैनल के अंदर आती है Saraswati नदी की, और वो सब अरावली के वेस्ट के अंदर आती है। जिसके बाद इन्होंने मिलके क्या किया है, यहाँ पर एक पीलियो चैनल बनाया है जिसके अंदर उन्होंने बताया है कि Saraswati नदी कहीं ना कहीं यहां से बहा करती होगी और उसे समुद्र में ले जाया गया है, क्योंकि वेदों के अंदर कहा जाता है कि यह समुद्र में मिलती थी। समझ में आया कि Saraswati नदी क्या थी और इसके क्या-क्या प्रूफ है। ये तो मैंने कुछ प्रूफ बताए हैं, आप में से कई सारे होंगे जिनको और भी प्रूफ पता होंगे, इवन मुझे भी पता है, बट इतने सारे प्रूफ आपको याद करने की जरूरत नहीं है। कुछ प्रूफ जो कि इंपॉर्टेंट है हम लोगों ने उसके ऊपर डिस्कस किया है, ठीक है। अभी क्या हुआ है कि हाल ही में हिमाचल प्रदेश और हरियाणा की सरकार, अगर मैं हरियाणा की बात करूं तो हरियाणा की सरकार जब से नई सरकार आई थी 2014 के बाद से, तब से हरियाणा की सरकार जो है वो Saraswati नदी को रिवाइव करने के अंदर लगी हुई है, जिसके अंदर कई बार रिसर्च कराई गई। हाल ही में Saraswati नदी की आ, को लेकर हरियाणा सरकार द्वारा चलाई गई संस्था के द्वारा रिसर्च में पाया गया है कि Saraswati नदी पंद्रहवीं शताब्दी तक भी बहती थी। इवन एक रिसर्च ऐसी भी है जहां पर खुदाई की गई अंदर और कंप्लीट चैनल जो है वो भी प्राप्त हुआ है। Saraswati नदी के चैनल के ऊपर पानी पंप भी किया गया था 2016 में हरियाणा सरकार द्वारा। हरियाणा सरकार का हाल ही में कहना यह भी है कि Saraswati नदी के बारे में स्कूल के बच्चों को पढ़ाया जाएगा। ये सब मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि हरियाणा सरकार बिल्कुल जुट चुकी है कि Saraswati नदी को रिवाइव करना है। इसी कारण से हरियाणा सरकार ने हिमाचल प्रदेश की सरकार के साथ में MoU साइन किया है, जिसके बाद उन्होंने कहा है कि हम लोग 77 एकड़ के अंदर एक डैम कंस्ट्रक्ट करेंगे adi-badri पे। इस डैम से क्या होगा, क्योंकि adi-badri एक ऐसी जगह है जिसे Saraswati नदी का उद्गम भी माना जाता है, मैंने बताया। अब जब उद्गम adi-badri को माना जाता है तो adi-badri आपको यहां देखने को मिलेगा हरियाणा के अंदर। यह हरियाणा के अंदर यमुना नगर डिस्ट्रिक्ट के अंदर यहां पर प्राप्त है, ठीक है। यहां पर एक तीर्थ स्थल भी है। थोड़ा ही ऊपर जाओगे तो आपको हिमाचल प्रदेश की बॉर्डर जो है वो मिल जाएगी। अभी क्या किया जाएगा कि Yamuna की एक ट्रिब्यूटरीज है, उससे पानी जो है वो adi-badri में लेके आया जाएगा और adi-badri के ऊपर 215.33 करोड़ का एक डैम जो है वो बनाया जाएगा, जिसके बाद यहां पर पानी की मात्रा बढ़ेगी और पानी की मात्रा को बढ़ाकर इसे, इस पानी को ले जाया जाएगा यमुना नगर से कुरुक्षेत्र से होते हुए, कैथल से होते हुए पटियाला। मतलब इधर देखो, यहां पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, adi-badri.
adi badri से यमुना नगर तक जोड़ा जाएगा पानी को, यमुना नगर से कुरुक्षेत्र, कुरुक्षेत्र से कैथल, कैथल से फिर पटियाला, और फिर यहां से घग्गर नदी के अंदर से जोड़ दिया जाएगा। और मैंने क्या बताया, घग्गर नदी ही क्या मानी जाती है, घग्गर नदी ही अगर आप देखोगे तो उसे ही हम लोग क्या मानते हैं कि यहां पर Saraswati नदी हुआ करती होगी। जब Yamuna के पानी को यहां पर जोड़ा जाएगा तो उसके बाद में यहां पर एक कंटिन्यूअस पानी की स्ट्रीम बनेगी। अभी घग्गर नदी कैसी है, मॉनसून फेड है, जब बारिश आती है तभी होती है, पर Yamuna मानसून फेड नहीं है, तो Yamuna की tributary Somb के कारण यहां पर कंटिन्यूअस पानी जो है वो बह पाएगा। जब कंटिन्यूअस पानी यहां पर बह पाएगा तो Saraswati नदी जो है वो रिवाइव हो पाएगी। इस पानी को रेगुलेट करने के लिए adi badri के अंदर 215.33 करोड़ का एक dam बनाया जा रहा है। अब ये जो 215.33 करोड़ का dam है ये बनाया जाएगा हिमाचल प्रदेश की सरकार द्वारा, क्योंकि कुछ पानी Yamuna नदी के साथ में हिमाचल प्रदेश के अंदर भी जो क्लोजेस्ट river है वहां से भी लिया जा रहा है, तो वहां से भी पानी लिया जाएगा और हिमाचल प्रदेश जो है वो इस dam को कंस्ट्रक्ट करेगा। पर इसके ऊपर खर्चा जो करने वाली है वो Haryana की सरकार करने वाली है। ये dam लगभग one hundred point, one hundred one point zero six metre लंबा होगा और 20.5 मीटर चौड़ा होगा। नॉट जस्ट दिस, जब ये dam बन जाएगा तो इस dam का फायदा दोनों को मिलेगा, क्योंकि ये dam केवल Saraswati नदी को रिवाइव करने के लिए नहीं बन रहा है, बल्कि वाटर को कंजर्व करने के लिए भी बन रहा है, क्योंकि कई सारी छोटी-छोटी स्ट्रीम ऐसे ही लुप्त हो जाती है, तो उन सबको मिलाकर एक पानी की स्ट्रीम बनाई जाएगी जो Saraswati नदी बनेगी, जिसके पानी का प्रयोग हिमाचल प्रदेश की सरकार भी कर पाएगी। लगभग 3.92 हेक्टेयर मीटर का पानी जो है वो हिमाचल प्रदेश को दिया जाएगा वहां पर ड्रिंकिंग वाटर की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए, और fifty nine, fifty seven point nine six hectare metre का पानी इरिगेशन की डिमांड को पूरा करने के लिए हिमाचल प्रदेश की सरकार को दिया जाएगा। यहां पर दोनों ही government चाहे तो Saraswati नदी जो वापस से रिवाइव होगी उसके आसपास टूरिस्ट स्थल बना सकती है, बट जब ये टूरिस्ट स्थल बने तो उसके अंदर मेन प्रोजेक्ट के अंदर ध्यान रखा जाए कि कहीं वो नदी जो है उसके फ्लो के ऊपर असर तो नहीं पड़ रहा है। अगर फ्लो के ऊपर असर ना पड़े तो उसके अलावा दोनों ही अपनी इच्छा के अनुसार इंफ्रास्ट्रक्चर की फैसिलिटीज बना सकती है। यहाँ पर चाहे तो टूरिस्ट प्रोजेक्ट जो है वो दोनों ही सरकार बना सकती है ताकि लोगों का यहां पर भला हो। इस Saraswati नदी की जो लेंथ बताई जा रही है वो लगभग 198 किलोमीटर तक की रहेगी जब रिवाइव होगी उसके बाद में, ठीक है।
अगर हम लोग बात करें तो इस नदी के जो डैम है उसको बनाने के लिए Adi Badri dam construction monitoring committee एक अलग से बनी है, जिसका काम है इस डैम को प्लान करना, सुपरवाइज करना, मॉनिटर करना। और इस पूरे प्रोजेक्ट के जरिए Saraswati नदी को, उस ऐतिहासिक नदी को वापस से रिवाइव करने की कोशिश की जा रही है। न केवल नदी को रिवाइव करने की बल्कि वाटर कंजर्व करने की भी कोशिश जो है वो यहाँ पर की जाएगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगर लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना मत भूलना, और अगर लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, और लेक्चर बहुत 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 अच्छा लगा हो तो नीचे एस आर सी टेन कमेंट कर दो। दोस्तों एस आर सी टेन मेरा कोड है Unacademy के अंदर, अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो आप ये कोड का यूज करो। इससे क्या बेनिफिट होगा? इससे आपको मेरे द्वारा personally one on one mentorship मिलेगी। क्या होता है, लाखों बच्चे हर साल प्रिपेयर करते हैं पर उनमें से कुछ ही बच्चे सिलेक्ट हो पाते हैं। कारण क्या है? कारण बहुत सिंपल है। कारण यह है कि क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको पता होता है किस तरीके से तैयारी करना है, पर लाखों बच्चे ऐसे होते हैं जिनको नहीं पता तैयारी कैसे करना है, जिस दौरान में बीच रास्ते में कुछ गलती होती है। जब गलतियां होती हैं तो फिर लगता है कि प्रिपरेशन छोड़ दूं। जब क्या होता है, दूसरे काम आने लगते हैं, मोटिवेशन नहीं रहता है, जब बड़ा सा सिलेबस एक साथ देखते हैं तो थोड़े समय बाद लगता है प्रिपरेशन छोड़ दूं। जब ऐसा होता है तो तैयारी पूरी नहीं हो पाती है और फिर कहते हैं UPSC तो टफ है। UPSC तो टफ है, बट मेन चीज ये है कि बड़ी तादाद में जो लोग हैं वो ऐसे हैं जो पूरी तरीके से तैयारी कर ही नहीं पा रहे, क्योंकि प्रॉपर गाइडेंस नहीं है। तो दोस्तों अगर आप एस आर सी टेन कोड का यूज करोगे Unacademy के किसी भी सब्सक्रिप्शन पे, और उसके बाद मेरे को टेलीग्राम ग्रुप पे अगर उसको भेजो, या फिर आप, अ, टेलीग्राम ग्रुप पे मेरा पर्सनल कॉन्टैक्ट है वहां पर भी आप मुझे भेज सकते हो अपना स्क्रीनशॉट, और उसके बाद में मैं तुम्हारा हूं, मैं आपको पर्सनली गाइड करूंगा, वन ऑन वन मेंटरशिप दूंगा। वीकली टारगेट मेरे द्वारा दिए जाएंगे, किस सब्जेक्ट को पहले पढ़ना है किस सब्जेक्ट को बाद में पढ़ना है वो मैं बताऊंगा, ताकि आपके प्रिपरेशन में कोई गड़बड़ ना रहे। जब प्रिपरेशन के अंदर कोई गड़बड़ नहीं होगी तो अपने आप आपकी तैयारी पूरी होगी। तो दोस्तों जाओ सब्सक्राइब करो, कोड क्या यूज करना है एस आर सी टेन। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। जय हिंद, जय भारत।